नमस्कार दर्शकों, वास्तु से संबंधित अनुभूत जानकारी के लिए मेरे YouTube channel Vastu Simplified को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार दर्शकों, मेरे YouTube channel Vastu Simplified में आज एक बार फिर आपका स्वागत है। मैं उम्मेद दुगड़ आज फिर आपके सामने एक नया विषय लेकर हाजिर हुआ हूँ, वो है बेडरूम। वास्तु शास्त्र में बेडरूम यानी शयन कक्ष का बड़ा महत्व है। हमारी लाइफ का वन थर्ड यानी एक तिहाई हिस्सा वो सोने में जाता है। अगर आपने अपने घर में, भवन में वास्तु अनुसार बेडरूम बना रखा है तो आपके लाइफ में अभूतपूर्व चेंजेस आप महसूस कर सकते हैं। आपके बॉडी की एनर्जी, शरीर की ऊर्जा कॉस्मिक एनर्जी से कैसे तालमेल मेल बिठाती है, कैसे आपको नया थॉट आता है, नया चिंतन आता है। अगर आपको अच्छी गहरी नींद आई और आपको कई प्रकार से किसी भी प्रकार के उल्टे पुल्टे कई थॉट्स आने बंद हो गए तो आपका मेमोरी पावर भी रहस्यमय तरीके से बढ़ने लग जाएगा। तो मैं आपको आज बताना चाहूँगा कि सबसे पहले तो चाहे कहीं भी हो बेडरूम, भवन में, किसी भी डायरेक्शन में हो, सोते टाइम सिरहाना, सिर किधर रखना चाहिए। सर्वमान्य मत तो है कि जब हम सोते हैं तो हमारा सिर दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए, यानी साउथ डायरेक्शन की ओर होना चाहिए। कई अपने आध्यात्मिक ग्रंथ, प्राचीन ग्रंथ हैं, उनमें पूर्व दिशा को भी बढ़िया माना गया है, यानी एक लाल किताब में भी पूर्व दिशा को भी सोने के लिए, सिरहाने, सिरहाने के लिए उपयुक्त माना गया। यानी दक्षिण दिशा और पूर्व दिशा, साउथ और ईस्ट डायरेक्शन में सिर श्रेष्ठतम माना गया है। नंबर दो, कई बार हम देखते हैं कि हेड ऑफ द फैमिली, जो घर का मुखिया होता है, उसका शयन कक्ष जो वास्तुशास्त्र में हम लोग बताते हैं नैऋत्य कोण या नैऋत्य दिशा में होना चाहिए। नैऋत्य दिशा मतलब साउथ वेस्ट, लेकिन ये सब जगह लागू नहीं हो सकता। कई जगह हम वेस्ट में भी कर सकते हैं, हेड ऑफ द फैमिली का बेडरूम, कई जगह हम साउथ में भी कर सकते हैं। यह घर की कुछ एनर्जी पे और डायरेक्शन पे भी डिपेंड करता है। नंबर तीन, कई बार लोग पूछते हैं कि विवाह योग्य लड़की है, बिटिया है, सब कुछ ठीक है, पढ़ी लिखी भी है, क्वालिफाइड है, हैंडसम भी है, सब कुछ ठीक होते हुए भी कई साल से, तीन चार सालों से शादी नहीं हो रही है। तो वास्तुशास्त्र में भी इसके बारे में बताया गया है। वो तो एक बिंदु तो है जो आप सब जानते हैं कि नॉर्थ वेस्ट वाले रूम में बिटिया को सुलाना चाहिए या उसका रूम बनाना चाहिए, लेकिन सब जगह ये नियम लागू नहीं होता। इसके अलावा भी कुछ ऐसे भी पॉइंट हैं जिसको करने से उसका कोई मंगल दोष हो तो कम हो जाता है, या कोई बृहस्पति का पावर बढ़ जाता है, शुक्र का पावर बढ़ जाता है, ऐसे और भी कई पॉइंट इसमें होते हैं। यह तो एक जनरल नियम है कि वायव्य कोण में नॉर्थ वेस्ट में बिटिया का रूम बनाया जाना चाहिए। एक प्राचीन लोग भी कहते थे, योगी लोग भी कहते थे, शकुन शास्त्र में भी आया है कि रात को या जब भी सोते हैं लेफ्ट करवट सोना शरीर के लिए बहुत ही अच्छा माना गया है, स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत अच्छा माना गया है। अपने आयुर्वेद के कुछ ग्रंथों में तो ये बोलते हैं कि दाहिना स्वर भोजन करे, बावें पीवे नीर, बाई करवट सोता निरोग रहे शरीर। यानी लेफ्ट करवट सोना, स्वर शास्त्री ऐसा मानते हैं कि उसमें सूर्य स्वर चलेगा, क्योंकि हम जिस करवट सोते हैं उसके विपरीत वाला स्वर चलता है। तो हम लेफ्ट करवट सोते हैं तो हमारा दाहिना स्वर यानी राइट स्वर, जिसको आप सूर्य स्वर कहते हैं या पिंगला नाड़ी कह दीजिए, उससे कहते हैं भोजन पचने में बड़ा आराम होता है और शरीर के कई अंग व्यवस्थित रूप से काम करते रहते हैं। इसलिए लेफ्ट करवट सोना श्रेष्ठतम रहता है। कई बार ये भी प्रश्न आता है कि मिरर यानी लुकिंग मिरर, शीशा, मुंह देखने का शीशा, यानी ये तो सर्वमान्य है हमारे वास्तुशास्त्र में भी और चाइनीज फेंग शुई में भी कि शयन कक्ष में लुकिंग मिरर कभी भी नहीं लगाना चाहिए। इससे जो प्रतिबिंब या जो एनर्जी निकलती है वो हमारे लिए ठीक नहीं है। चाइनीज लोग तो ये मानते हैं कि जब हम सोते हैं तो हमारी आत्मा निकलती है और वो अपना प्रतिबिंब रिफ्लेक्शन शीशे में देखेगी तो घबरा के वापस अंदर आ जाएगी। लेकिन जो भी हो, डिप्रेशन, टेंशन का एक कारण ये ज़रूर बनता है। इसलिए शयन कक्ष में लुकिंग मिरर नहीं लगाना चाहिए। अब भूल से आपने बहुत बढ़िया ड्रेसिंग टेबल बना ली तो अब रात को सोते टाइम उस पर पर्दा डाल दीजिए, दिन में आप उसको यूज करिए। कभी-कभी जगह की कमी के कारण छोटे घर होते हैं शहरों में, तो खाली बर्तन बेड के अंदर जो बॉक्स वाले बेड होते हैं उसमें रख दिए जाते हैं। वो लड़ाई झगड़े का पति पत्नी में या जो भी उस पर सोते हैं उसमें क्लेश का एक कारण बनता है। वैसे कहावत भी है, खाली बर्तन खुड़खुड़ करते हैं, तो खाली बर्तन बेड में नहीं रखने चाहिए। इसके अलावा बेड के ऊपर दो मैट्रेस होती है, यानी दो बिस्तर होते हैं। अगर वो एक ही मैट्रेस हो, यानी एक ही छः बाई छः का या जो भी साइज है वो बिस्तर हो, तो आपसी प्रेम भाव बढ़ाने में भी यह बहुत शुभ माना गया है। अगर आप कर सकें तो एक बहुत फायदेमंद चीज़ है कि सुबह सुबह जब आप उठते हैं तो सबसे पहले पलंग से धरती पर वही पैर रखें जो स्वर आपका चल रहा है। स्वर मतलब दो नाक जो है हमारे, कभी एक नाक से ज़्यादा श्वास चलता है, कभी दूसरे नाक से ज़्यादा चलता है, दोनों बराबर बहुत कम चलते हैं। तो जिससे आपको लगे <coughs> कि इससे ज़्यादा श्वास आराम से बाहर जा रहा है, इसमें कम जा रहा है, तो मानिए कि वही स्वर चल रहा है, तो वही पैर आप धरती पर पहले रखिए। राइट स्वर चल रहा है तो राइट पैर पहले रखिए, और लेफ्ट स्वर चल रहा है तो लेफ्ट स्वर पहले रखिए। देखिए उस दिन आपको और दिन के बजाय कहीं शुभ काम होंगे या रुके हुए काम में आपको रास्ते मिलने शुरू हो जाएंगे। हम लोगों की कई बार आदत होती है कि जब हम सोते हैं तो ऐसे हृदय पर हाथ रख लेते हैं। ये भी वास्तु में भी, शकुन शास्त्र में भी और आध्यात्मिक ग्रंथों में भी शुभ नहीं माना गया कि हाथ को बांध पे अपने हृदय के ऊपर रख के कभी भी नहीं सोना चाहिए। कई कई बार हमने देखा है या सुना है या कई लोग बताते हैं कि जब रात को सोते हैं तो मुंह खुला रहता है, ये भी ठीक नहीं है। शकुन शास्त्र में भी और वास्तु शास्त्र में भी और आध्यात्मिक ग्रंथों में भी, योग के ग्रंथों में भी इसको हानिकारक माना गया है। कई प्रकार के कष्ट या समस्याएं आने वाली होती है या कोई मिसहैपनिंग भी इसमें होने का ये सूचना देती है। इसलिए ये खुला मुंह करके, मुंह खोल के कभी भी नहीं सोना चाहिए। कभी जो सोते हैं तो एक पैर पर दूसरा पैर रख लेते हैं, कई बार आपने देखा होगा, या एक पैर और उसके ऊपर ये दूसरा पैर ऐसे रख के सोते हैं, कैंची, यानी ये भी ठीक नहीं मानी गई है। यानी काटने का काम जो करे तो उससे हमको बचना ही चाहिए। सुबह सुबह जब सफाई होती है तो बेड को बहने या जो भी झाड़ते हैं, झाड़ू से झाड़ते हैं उसको, यानी बेड को ऐसे झाड़ू से झाड़ते हैं और उसी पे हम सोते हैं, तो उसका ओरा, आभा मंडल, एनर्जी लेवल नेगेटिव होना ही होना है। इसलिए बेड शीट को उठा करके आप झाड़िए या झड़वाइए। झाड़ू से कभी भी बेड को नहीं झाड़ना चाहिए जिस पे हम सोते हैं। कई बार ये बहनें वगैरह घर में बेड पर जिस पे हम सोते हैं वहीं पे बैठ करके सब्जी वगैरह सुधारने लगती है, सुपारी काटने लगती है, यानी अस्त्र से, सरोते आदि से, छुरी आदि से, और रात को फिर हम उस पर सोते हैं, तो काटने का काम, झगड़े का काम, क्लेश का कारण बनता ही बनता। इसलिए इस प्रकार बेड पर बैठकर कभी भी सब्जी सुधारना, सुपारी काटना, शस्त्र चलाना ये नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहीं से एनर्जी का लेवल रात को बढ़ेगा। कभी कभी फैशन के युग है, मैंने कई जगह देखा है कि गोल बेड बना लेते हैं जिस पे सोते हैं, गोल एकदम राउंड। थोड़े दिनों बाद उनको चक्कर आने लगते हैं, दो चार छः महीने बाद ऐसे फिर मेरे फ़ोन आते हैं कि जी अब क्या करें, तो मैं जाके जब देखता हूँ तो उनका बेड गोल है। तो गोल बेड पे सोना वास्तुशास्त्र में मना है। कई बार ध्यान नहीं रहता, बेड ऐसे सेट कर देते हैं कि पैर जो हमारे हैं वो बेडरूम के दरवाजे की ओर हो जाते हैं, जो कि ठीक नहीं है। यानी बेड को, डबल बेड को थोड़ा इधर उधर करके एडजस्ट करने चाहिए ताकि हमारे पैर उस रूम के दरवाजे की ओर न हो। वो डेड बॉडी के होते हैं, ये सब आपको मालूम है। यानी सोने के लिए ये छोटे छोटे कुछ सूत्र हैं जिनको अगर आपने ध्यान रख लिया तो निश्चित रूप से आपको कई प्रकार के फायदे मिलेंगे। समस्याओं का सॉल्यूशन अपने आप हो जाएगा, क्योंकि थॉट पावर आपका पॉजिटिव बनेगा। सुबह उठेंगे तो आप एकदम तरोताज़ा होकर उठेंगे और फिर फैक्ट्री ऑफिस जाएंगे तो एकदम तरोताज़ा और एक्टिव होकर जाएंगे, पॉजिटिव होकर के जाएंगे। तो आपके व्यापार में भी, हेल्थ वाइज, पारिवारिक, यानी कई रूप से आपको ये वास्तुशास्त्र के आधार पे सोना या शयन कक्ष बनाना आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। हाँ, बच्चों के लिए जो अविवाहित है, पूरब की ओर यानी ईस्ट की ओर, नॉर्थ की ओर यानी उत्तर दिशा की ओर भी आप शयन कक्ष बना सकते हैं। हाँ, शयन कक्ष में मंदिर नहीं बनेगा। हेड ऑफ द फैमिली या बड़ों के शयन कक्ष में, बेडरूम में पूजा घर कभी भी नहीं बनेगा। शयन कक्ष में सिलबट्टा कभी नहीं रखना चाहिए। शयन कक्ष में झाड़ू नहीं रखना चाहिए। सुबह उठें और हमारी नज़र पड़े झाड़ू के ऊपर, ऐसा भी नहीं करना चाहिए। शयन कक्ष का दरवाज़ा जब हम खोलें और बंद करें तो उसमें चरमराहट की आवाज़ नहीं होनी चाहिए, इससे अंदर का एनर्जी लेवल नेगेटिव हो जाएगा। ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं वास्तुशास्त्र में और छोटी-छोटी चीज़ें हैं, अगर इनका आप ध्यान रख लें तो निश्चित रूप से आपको फायदा मिलेगा। आपका धन्यवाद। मेरे वास्तु चैनल Vastu Simplified को सब्सक्राइब करना ना भूलें।